पाकिस्तान में मतदान जारी है जो की शाम 6 बजे तक रहेगा जिसके बाद आज ही चुनावी नतीजों का एलान हो सकता है आधी रात को ही तस्वीर साफ हो जाएगी कि पाकिस्तान के तक पर कौन बैठेगा इमरान खान नवाद शरीफ के भाई शहबास खान या फिर बिलावल अली भुट्टो देखिए ये रिपोर्ट पाकिस्तान के लिए आज सबसे बड़ा दिन है क्योंकि लोगतांतरिक तरीके से एक बार फिर सरकार चुनी जाएगी जिसके लिए तमाम राजनेतिक पार्टियां अपनी चुनावी जमीन तलाश रही थी इस आम चुनाव में 272 सीटो पर चुनाव लड़ा जा सकता है जिसमें से 70 सीटे आरक्षित है चुनावी अखाडे में 3500 सुमिद्वार उत्रे हैं जिनका राजनेतिक भविश्य तैग करेंगे पाकिस्तान के 10.5 करो डजिस्टर वोटर्स सुवे 6 बजे से ही वोटिंग जारी है बैलेट पेपर पर वोटिंग हो रही है इस बीच पाकिस्तान मुस्यम लीग के चीफ शहबाज शरीफ वोटिंग करने लोहौर पहुचे इस बीच इमरान खान की पार्टी तहरीक इंसाफ और शहबाज शरीफ के पार्टी के कारिकरता आपस में भीड़े लेकिन वोटिंग भूत पर तैनात पाक पुलिस और फॉस ने हालात संभाल लिये वैसे आपको बता दे कि पिछली सरकार का कारिकाल 31 मैं को पूरा हो गया था लेकिन राचनेतिक उतल पुतल के चलते ततकालीन नवाज शरीफ को जेल जाना पड़ा पाकिस्तान के चार प्रांटों पंजाब, पलुजस्तान, खैबर पक्तून और सिंध में चुनाव हो रहे है ऐसे में माना जाता है कि जिसकी सरकार पंजाब को जीतेगी वही किंग मेकर बन कर उबहेगी फिलहाल आज शाम को ही रुज़ानों से साफ हो जाएगा कि कौन बनेगा पाकिस्तान का अगला वजिर्याज़म पाकिस्तान के फिहास में आज तक कोई पियम अपना कारेकाल पूरा नहीं कर पाया 52 सुबे में सेना का हमेशा राज रहा भले दिखाने के लिए रोकतांत्रिक तरीके से सरकार बनेगी लेकिन परदे के पीछे सुबे की कमान सेना ही समहलेगी रेशो दुनिया की तमाम खबरों के लिए आबने रहिए हमारे साथ